इस वीडियो में आप Cliché का Meaning और एग्जाम्पल सीखेंगे। सबसे पहले आप ये नोटिस करेंगे जो ई है इसके ऊपर एक मार्क लगा हुआ है, इसे कहते हैं एक्सेंट अक्यूट, और ये लगा हुआ है इसीलिए जिससे आप इसको ए प्रोनाउंस कर सके, यानी ये Cliche बन जाता है। आपने फियांसे के लास्ट में भी इस तरह से मार्क देखा होगा जिससे ए साउंड आता है। अब आप इसका Meaning समझिए। A saying or remark that is very often made and is therefore not original and not interesting, यानी कोई ऐसा रिमार्क, कोई ऐसा स्टेटमेंट, कोई ऐसी स्टोरी जो इतनी बार रिपीट हो चुकी है कि अब वो ओरिजिनल नहीं रही है और इंटरेस्टिंग नहीं रही है, यानी इस उस स्टोरी, उस रिमार्क का अब वो इम्पैक्ट नहीं रहा है जो उसका पहली बारी में था। तो इसे हम कहते हैं कि ये क्लीशेड हो चुका है और ये एक Cliche है। तो जब कोई रिमार्क किसी ने पहली बार यूज़ किया होगा तो उस समय उसका एक इम्पैक्ट रहा होगा, उस समय वो इंटरेस्टिंग रहा होगा, लेकिन सेम चीज़ें कोई बार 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 बोलता है और उसके बाद वो पर्सन नहीं, इन जनरल अगर वो बार बार रिपीट होती है तो बाद में फिर वो उतना इंटरेस्टिंग नहीं होता है वो चीज़ सुनना, और वो ओरिजिनल नहीं होता है। तो इसको हम कहते हैं कि वो अब क्लीशेड हो चुका है। फॉर एग्जाम्पल, कोई फिल्म डायरेक्टर जब कोई फिल्म बनाता है तो अगर वो किसी नए और फ्रेश आइडिया के साथ में जब फिल्म बनाता है तो फिल्म बहुत अच्छी लगती है, इंटरेस्टिंग लगती है, सब लोग अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन अगर वही डायरेक्टर अपनी आने वाली हर एक फिल्म में सेम प्लॉट यूज़ करे, सेम सिमिलर टाइप की स्टोरी यूज़ करे, तो आप ये कह सकते हैं कि उसकी जो फिल्म है वो क्लीशेड है, वो एक it's a Cliché, उसकी स्टोरी एक क्लीशेड है। यानी आपको पता है जब आप मूवी देखेंगे तो उसमें क्या होगा, क्या स्टोरी होगी, एकदम प्रिडिक्टेबल हो जाता है सब। तो आप कहेंगे कि ये क्लीशेड है, it's not interesting anymore. घिसा पिटा वाक्य, यानी ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला वाक्य। I hope आपको एक आइडिया लग गया होगा कि इसका Meaning क्या है। अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको ये और अच्छे समझ आए। सबसे पहले ये दो लाइंस आपने बिल्कुल रट लेनी है। I know it's a cliché, it might sound cliched, क्योंकि आपको अगर आप इतना भी यूज़ करोगे तो आप ये समझो कि आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। आपने नोटिस किया होगा कि जब मैंने इस वीडियो का इंट्रोडक्शन दिया तो उसमें मैंने, जैसे हर एक वीडियो में मैं कहता हूँ कि hello guys, welcome to English with JP sir, मैंने ये नहीं बोला, सिंपली मैंने शुरू किया। तो जो मेरी वो लाइन है hello guys welcome to English with JP sir, ये क्लीशेड हो चुका है। आपको पता है कि हम सर का वीडियो प्ले करेंगे और पहले ये सुनने को मिलेगा, तो ये एक ये एक Cliche हो गया है। Understand? So tell me Shivani, which is the happiest day of your life? तो शिवानी कहती है my wedding day and I know it's a cliché is the happiest day of my life. यानी My, Shivani को भी पता है कि ये जो लाइन मैं बोल रही हूँ ये क्लीशेड लाइन है, यानी ये लगभग हर कोई इस, इस तरह की लाइन बोलता है। तो फिर उसने कहा कि my wedding day and I know it's a cliche is the happiest day of my life. आप ये लाइन बहुत जगह सुनोगे, I know it's a cliché. जब कोई, जब आपको पता है कि जो बात आप कहने जा रहे हो वो बहुत कॉमन बात है, सबको पता है, तो आप बीच में ये ऐड करते हो कि I know it's a cliché, यानी ये घिसी पिटी लाइन है, सब जानते हैं, लेकिन फिर भी ऐसा है। Okay, when a musician says music is my life, it's a cliched remark. यानी हर, ऑब्वियसली हर एक म्यूजिशियन कहता है म्यूजिक इज माई लाइफ, तो ये क्लीशेड रिमार्क है। It might sound cliched, but knowing that you are doing something worthwhile makes a big difference. यानी तुम कुछ कर रहे हो यही जानना काफ़ी है, यही बहुत बड़ी बात है। And it might sound cliched, यानी जब कोई किसी को कुछ समझाता है और सामने वाले ने कुछ थोड़ा बहुत कुछ अच्छा काम किया है, तो आप ये कह सकते हो इट माइट साउंड क्लीशेड, यानी बहुत घिसी पिटी बात लगेगी, लेकिन जो तुम काम कर रहे हो, okay, knowing that you are doing something worthwhile, यानी कुछ तुम वर्थ वाइल, कुछ तुम ढंग का काम कर रहे हो, यूजफुल काम कर रहे हो, मेक्स अ बिग डिफरेंस, बहुत बड़ा, बड़ा डिफरेंस बनाता है। He made some cliched remark, यानी उसने कुछ क्लीशेड रिमार्क बोली, यानी कुछ बातें बोली जो बिल्कुल नॉर्मल बात थी, ऐसा कुछ नया इंटरेस्टिंग था नहीं उन बातों में। There are many highly cliched phrases that executives like to use. तो आपने कभी नो, आपने नोटिस किया होगा, सेल्स एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, जब आप उनके पास जाएंगे या उनको फ़ोन करेंगे तो कुछ लाइनें ऐसी होती हैं जो वो हर समय यूज़ करते हैं, जो बिल्कुल क्लीशेड लाइन है। आपको पता है कि मैं फ़ोन करूँगा तो वो ये बात सबसे पहले बोलेगा। ये क्लीशेड फ्रेजेस होते हैं। It's a rather cliched story, यानी ये जो स्टोरी है ये क्लीशेड है, यानी नॉर्मली ऐसा ही होता है स्टोरी में इस तरह के। The story of the films of that director has become cliched, we always know what's going to happen next. Okay, and finally in the most of the Bollywood family drama films there is a cliched theme that one is a, one is rich and other is poor and they fall in love with each other and then something happens in the story. तो ये बिल्कुल क्लीशेड स्टोरी है फैमिली बॉलीवुड ड्रामा फिल्म्स की। ऑलराइट गाइज, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। I tried my, my best to explain this word, and if you appreciate my efforts, do care to subscribe this channel and leave your comments whether it's positive or negative. And I'll see you in the next video. Take care. God bless you.